Welcome back to this channel. आज हम लोग बनाने जा रहे हैं southindian की फेमस डिश uttapam गाइस। ये गाइस ये, ये डिश बहुत अच्छी है, जितनी टेस्टी ये खाने में उतना आसान ये इसे बनाने में लगता है गाइस। अब बहुत हल्का बहुत अच्छा breakfast होगा आपके लिए गाइस। तो इसे आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और इसे अपने घर पे ज़रूर बनाइए। I know कि आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। चलिए अब इसकी रेसिपी को देखते हैं। सबसे पहले हमने एक बर्तन में लिया है सूजी यानी कि रवा गाइस, एंड then उस रवा के अंदर हमने डाला है ये दही। गाइस इसे दही के साथ ही मिक्स करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ पानी के साथ करोगे तो उसका वो टेस्ट निखर के नहीं आएगा। तो ये जो दही का जो टेक्सचर होता है, टेस्ट होता है ना, वो काफ़ी इन्हेंस करेगा। सो गाइस आप दही डालिए और थोड़ा पानी भी इसमें मिक्स कर दीजिए। ठीक है गाइस, दही डालने के बाद इसे धीरे धीरे मिक्स करना ज़रूरी है। एंड आप चाहिए तो इसे और दही मिलाइए और फिर इसे थोड़ा लूज़ करने के लिए आप इसमें डैश ऑफ वाटर यानी कि थोड़ा सा पानी ज़रूर मिला सकते हैं। गाइस पानी मिलाने के बाद इसे थोड़ा अच्छे से मिक्स कीजिए। इसकी कंसिस्टेंसी आपको बहुत पतला नहीं रखना, बहुत टाइट नहीं रखना है गाइस। और आप जैसा कि इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं गाइस, अब इसमें हमने ऐड किया है नमक। नमक आप स्वाद अनुसार ऐड कीजिए गाइस। Now guys इन सब चीज़ों को मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे ये curry leaves. Guys curry leaves बिल्कुल फ्रेश है, मैंने इसे हाथ से ही तोड़ा है इसे और ज़्यादा चॉप नहीं किया। आप चाहो तो इसे चॉप कर सकते हो, बट इसकी फ्रेशनेस और ये बनी रहे तो इसलिए मैंने हाथ से ही इसे अच्छे से चॉप कर दिया है। गाइज इस बैटर की आप थिकनेस देखिए, कंसिस्टेंसी देखिए गाइज। एंड then guys इसे आप 10-15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए। एंड आफ्टर 10 मिनट जब आप देखेंगे ये कितना स्मूथ, कितना अच्छा बैटर, इसमें आप थोड़ा सा पानी मिला दीजिए गाइज और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। Now guys अब हम एक तवा लेंगे या पैन ले लीजिए गाइज, मैंने नॉन स्टिक का यूज़ किया है। Then इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और then इस तेल को थोड़ा सा हम चारों तरफ स्प्लिट कर लेंगे ताकि जब हम वो सूजी का बैटर डालें तो वो चिपके नहीं। Now guys जब आप देख रहे हो कि ये तेल हल्का गर्म हो गया है, तब इसमें हम सूजी का बैटर डालेंगे। थोड़ा सा इसे अच्छे से स्पैचुला से फैला लेंगे गाइज। जैसा कि आप देख रहे हो गाइज ये सूजी का बैटर अच्छे, अच्छे से पक रहा है। अब इसे हाई फ्लेम पे ही पकाइए और इसके ऊपर चलिए अब टॉपिंग्स करते हैं। मैंने टमाटर की चॉप टमाटर यूज़ किया है गाइज इसके ऊपर टॉपिंग करने के लिए। आप ऐसे आप चाहो अपनी मन मर्ज़ी से जो चाहो वो टॉपिंग कर सकते हो। मैंने प्याज, टमाटर, गाजर इन सबको चॉप करके ही इस, इस पे ये टॉपिंग की है गाइज। आप अपने अकॉर्डिंग जो चाहिए आप वो टॉपिंग चूज़ कर सकते हो guys. Look at this guys, कितना कूल लग रहा है, कितना सुंदर लग रहा है देखने में गाइज। आप ये इसके ऊपर हम छिड़केंगे थोड़ा सा नमक नमक छिड़कने से क्या होगा कि इसके ऊपर भी जो सब्ज़ी है उसके ऊपर भी अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा गाइस। तो नमक आप उसके ऊपर ज़रूर छिड़किएगा, अदरवाइज़ वो सब्ज़ी में वो नमक का टेस्ट नहीं आएगा, वो फीका लगेगा। Now guys अब इसका, अब इसे हम करते हैं, पलटते हैं गाइस इसे अच्छे से प्रेस करके। पलटने टाइम ध्यान रखिए कि ये चीज़, अ, टॉपिंग आपकी गिरे नहीं guys. Look at this guys कि कलर देखिए बैक से कितना खूबसूरत क्रस्ट, कितना अच्छा कलर हो गया guys. It's looking very beautiful guys. अगर आप चाहो तो और तेल ऐड कर सकते हो, बट मैंने थोड़ा कम तेल में ही बनाया है, मैंने ज़्यादा तेल ऐड नहीं किया। एंड गाइस फाइनली हमारा ये जो आप uttapam देख रहे हो गाइस, ये फेमस southindiandish आपका हेल्दी, हेल्दी और लाइट ब्रेकफास्ट बन के तैयार है गाइस। इसे थोड़ा सा और सेक के गाइस, चलिए अब इसे हम अब गैस से निकाल लेते हैं गाइस और करते हैं इसकी प्लेटिंग। Now guys हमारा ये famous southindiandish uttapam ready हो गया है। इसे मैंने चटनी के साथ सर्व किया, मैंने दो टू वे चटनी के साथ सर्व किया। चटनी की रेसिपी हमारे, अ, यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी प्रेजेंट है गाइस। और गाइस आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो please hit like and subscribe this channel and also thank you for watching.